बिधानसभाद चुनाओं से पहले नेता मंत्री का बेतन बढ़ जाता है लेकिन बेरोजगार जुवाओं का बात करने वाला कोई भी नेता मंत्री खड़े नहीं होते हैं हलांके मुख्यमंत्री साहथ ने कुछ दिन पहले इस विशे पर रखा है बात कि रोजगार का स्रिजन किया जाएगा लेकिन जब नेता मंत्री का बेतन की बारी आती है तो नेता मंत्री तुरंद बेतन का पारित हो जाता है लेकिन रोजगार के बात करने वाला इस पांस साल के दर्मियान जो भी सरकारें आई पहले भी जो सरकार नहीं है उन लोगों ने बात नहीं का लेकं जब नेता मंतिर का ब्यतन बढ़ाने का टाइम आता है तो तुरंत खड़ा हो जाता है आपको इस विसे पर सोचने लाइक बात होगा कि आखिरकर जारखंड की दसा और दिसा को कौन बदल सकता है और जारखंड जारखंड में नेता मंतिरियों का बेतन बढ़ते टाइम तमाम पक्छो या विपक्छ एक साथ खड़े हो जाते हैं लेकिन जारखंड के जुआओं की जोब रोजग्यार की वात आती तो क्यों वो नेता मंत्री एक साथ खड़े नहीं होते हैं. और उस टाइम पक्ष वीपक्ष को देखा जाता है, लेकिन जब बेतन बढ़ाने की होती है, उस टाइम सभी नेता मंत्री चाहे बिधायक किसी और दलके हो, चाहे किसी और दल के हो, जब बेतन बढ़ाने की जब काम होता है तो उस टाइम सभी कोई एक साथ खड़े होते हैं, कल की केबिनेट बैठक में कुछ ऐसा ही बाते निकल के आया, जिस तर से बेतन ब्रिधी को लेकर केबिनेट में जो प्रस्ताव को फारित किया गया, उसमें स जो है, बीस हजार तक का तमाम मंत्री हो, या बिधायक हो, या मुख्यो मंत्री हो, तमाम लोगों का बीस हजार तक का बढ़ोत्तरी जो हुआ है, हलांकि ये सब सारी मुद्दों को हम रखने से पहले एक बिसेश स्वाल पे रखने कोसिश करते हैं, आज के जो पहले अपने आपको, अरे आप समाज को बाद में बदल लिएगा, कानूनों को बाद में बदल लिए तो, अब इतने पैसे क्या करेंगे, तो हमने पहला घोसना किया था, अगर हम लोग चुनाओ जीते हैं, तो 75% जनता की बिच सकते हैं, जनता को जहां यूज करना है, कि लेकिन आज के नेतामंत्री क्या कर रहे हैं, कि अपना बेतन बढ़ाने में है, जो लगे हुए, ऐसा ही कुछ बाते जो है, टाइगर जराम महतों के साथ हुआ है, टाइगर जराम महतों एक ब्रोटकास्ट में ये भी कहते हुए नजर आए, कि हम अपना जितने भी सिलरी आ कर देते, लेकिन आज जो पहले की नेतामंत्री थे, जो अभी सत्ता में बैठे हैं, जो लोग, वो लोग कहते हैं कि हमें हमारे बेतन बढ़ाने को लेकर कानुन बेनाया जाए, नियम बनाया जाए, उसको लेकर जब बिल पारित किया जाता है, पेस किया जाता है, तो उस ट जिजो पर सव्वरकृती मिली यह लेकिन एक्विषेस सवाल है कि नेता मंत्री का बेतन बढ़ता तो सब को एक साथ कड़े हो जाते हैं लेकिन रोजवगार कि जब बात करने की आती हैं तो कोई नेता मंत्री कोई खड़ा नहीं होता है पेपर कट के मैंदम से ये भी लिखा हुआ है CM से लेकर विधायक तक सभी के बेतन में 20,000 तक की बढ़ उत्री हो गई है और जो विधायक पूर विधायक उन पे भी लगाया गया ये सारे चीजें और ऐसे करमी है जो इन वर अभी भी इस पर किसी तरह का सवाल खड़ा नहीं किया जैसे कि केवल मंतियों का ही बेतन बढ़ रहा है जारखन में और 15 से 20 सालों में जो अनुबंद में काम कर है पारा मेडिकल स्टाफ, पारा टीचर से लेकर हर विभाग में जो काम कर है अनुबंद कर्मियों जिसका बेतन 10 से 12 हजार दे के कर्मियों को वितन भोगी बना के इन अनुबंद कर्मियों के साथ जो है उसका बाल बक्चों के जो है सोसन कह सकते हैं कि इस तरह का कोई भी अच्छा काम नहीं हो पारा है क्योंकि 10-12 हजार में आज के डेट में होता ही क्या है जब इन लोग एक बात पेशी करता है तो 20 हजार का बेतन बढ़ा देता है तमाम नेता मंतरी और वही लोग जो है 20 साल 15 साल से अनुबंद में काम कर रहे हैं लोग के कोई बेतन बढ़ाने की वात नहीं कहता है लेकिन स्वाल यहां पे रहा है कि नेता मंतरी जो पहले थे और अभी सत्ता में जो विराजमान है वो नेता और आपकी जो राजनिती करने आये नेता में क्या अंतर पा रहे हैं हम लोग जारखन के लोग जो है इस चीजों पे जादा फोकस कर रहे है कि पहले के नेता जो है अपना जेब भरने का काम करते हैं लेकिन आज के जो जुवा फिड़ी जिस तर से टाइगर जेराम महतो हो देविंदर नात महतो हो समाम नेता जो है जो छात्र नेता से ऊबर कर जो राज गही राज राजदानी में जिस तरि Eloy आंदोलन करते हुए वह अपने जो इस्तर को बनाया है और इस्तर वे जिस्तर से जारकंड की दसा और दिसा को इन लोग लागू कराने की बात करे हैं वह निटा में क्या अंतरपार है हलांकि उस टाइम के निटा अपने जेव भरने में सक्षम हैं और पेशी को लेकर रहे हैं लेकिन आज जूने पिड़ी के नेतरित करतार जो वहार हैं वो चार हैं कि हमारा जितना भी हमें मिलेगा अपना जो वेतन मिलेगा उसको भी हम लोगों के बीच रग देंगे तो यही अंतर पार हैं हरांकी जो देखने लाइक बात हो रहा है कि आखिर कर जहरकंड में कब तक इस तरह का दसा और दिसा बदलते रहेगी और इस तरह से रोजगार की बात ना करते हुए नेता मंत्री जो है अपने बेतन बढ़ाने में बात करते हैं यह कितना जाईज है यह भी तो देखने लाइक बात होगा जनता जो है काफी नराज है क्योंकि पांच साथ सालों से हैं कितना ज्यादा बेरोजगारी का दंस जहल रहें वो लोग भी सोच रहें आखिरकर हमारे साथ क्यों इस तरह से दूस ब्योहार किया जा रहा है जब निता मंत्री का वेतन बढ़ाना होता है तो सब एक जूट खड़े हो जाते हैं लेकिन हमारी रोजगार की जब कोई खड़े नहीं होते हैं बस हम लोग सड़कों पे अंदोलों ही करते रहते हैं कुछ लिखा हुआ है पेपर के मैदम से यह जानने का परियास करते हैं कि क्या कुछ नतिजा निकल के आया है जारकान में विधानसभा चुनाओं से पहले मुख्यमंत्री से लेकर विधायक वही मंत्रियों को जो है 85,000 रुपिय बेतन दिया जाएगा विधानसभा आदेच के आदेश पर गठिद विधानसभा की कमेटी ने इन बेतन बतनों के बढ़ोत्री का प्रस्ताव दिया था सभी सबचिया वाले ने इसे स्विकृत करते हुए सरकार को भेजा था वहां से म मंजूरी मिलने के बाद जो है केविनेट में इस पर मोहर लगा दी बैठक में 33 प्रस्ताओं को मंजूरी दी गई है कल का जो बैठक था बहुत अहम था लोग का रहते कि मुख्यमंत्री जो चंपाय सोरेंजी है वो आएंगे तो कुछ दसा और दिसा जो है बदलने का कागा रहा है लेकिन अभी तक रोजगार का बात अभी तक सामने नहीं आया है उन्होंने कहा तो है कि 200 बिजली यूनिट जो है फिरी देंगे तो यह सब सारी चीजे जो है बस कहावत में सही लगते हैं और जब बात आती है कि पैसा बढ़ाने की रोजगार की तो रोजगार की ब लेकिन रोजगार के मुद्दों कर बात करने को लेकर टीम गठिद नहीं किया जाता है तो उस पर बात करने वाला कोई भी सच्छम लोग नहीं होते हैं वो चाहते हैं कि हमारा बेतन ही बढ़े हम वह खाफी है हलांकि कितना सच्चा है इस चीजों पर जानने लाग बात सारी चीजों को रखेंगे बने रहें देखते हैं